व्यान के बारे में आखिर सबके सामने कथा ने क्या कहा ये हर कोई जहना चाहता है क्यूंकि पारली कथा और व्यान दोनों एक हो चुके हैं और इस बात की वज़़स से आरवी ब्याद खुश है क्यूंकि वो पहली बार अपनी मा के डिसिजन के साथ खड़ा हुआ है और उस किर क ecos ने सबके सामने ऐसा क्या कहा है तो दीरस रखें कि मैं आपको बताओंगी कि प्थान व्यान के बारे में सबके सामने किस तरीके से अपने emotional को explain किया क्या ले елगार दुशली देखתחते अभी लोग बेहत खुश है लेकिन वहीं कहीं न कहीं रागहों की जो फैमली है वह बेहत उदास है क्योंकि उन्हें लग रहा था कि उसकी फैमली कथा और आरफ के आ जाने की विज़े से कंप्लीट हो चुकी है लेकिन अब ऐसा नहीं हुआ और कथा फाइनली वियान के घर चली गई जहां उसे रहना चाहिए लेकिन अब नहीं यह भी देखा था कि किस तरीके से जो रागहों रहता है वो तूटे दिल के साथ भी उसकी मुस्कान बरकरा रहती है और जिसकी वज़ चीह कि मिल से अब नहीं हो सकता क्योंकि मैं व्यान के बेगार नहीं रह सकती और व्यान ही वो भले ही मैं इस जूट से बार बार भाग रहे थी लेकिन व्यान ही कि सच्छाई को उन्होंने एकसेप्ट किया और अब तक उन्होंने लड़ा है मेरे लिए इसलिए मैं अब आपके साथ नहीं रह सकती और मैं व्यान के भगर नहीं रह सकती जिसके बाद से व्यान भी बहुत खुश हो जाता है लेकिन वो सौंग भी रहता है कथा की बाते सुनकी क्योंकि उसे नहीं लगता था कि कथा उसके बारे में ये बाते कभी कह सकती वेल इस वीडियो पर आप सभी क्या रहा है हमें कमेंट के जरूर बताएगा फिलाल इस वीडियो में इतना ही ऐसी अपनी फेब्रेस एक अपडेट जाने के लिए देखते रहे हैं फिल्मे भीट और हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बलकुल ना बूले और अगर आप यह वी